रन्वीर शौरी और यहाँ पर हुई है अब लड़ाई किसी और की नहीं बल की कटारिया की लव कटारिया और रन्वीर के बीच में एक बहुत ही बड़ा टफ कॉम्पिटीशन देखने को मिल रहा है यहाँ पर बिलकुल भी ये बात रन्वीर शौरी को पसंद नहीं आ रही कि जिस तरीके से लव कटारिया सभी के साथ बाते कर रहा है और जिस तरीके से वो ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो इस शो के बारे में बहुत कुछ जानता है ये चीज रनवी शौरी को बिलकुल पसंद नहीं आ रही और इसी बात को लेकर उसने अब फटकाल लगा दी है दरसल यहां राशन को लेकर जिस तरीके से इन दोनों के बीच में डिसकशन चल रही थी यहां पर पूरा घर इस बात को लेकर डिसकस कर रहा था कि जब तक राशन की कमी है क्या किया जाए और वही पर रनवीर शौरी सोफे पर बैठा था लव कटारिया आकर रनवीर के पास पैर उपर रख कर बाते करने लगा और ये बात रनवीर शौरी को बिलकुल पसंद नहीं आई और उसने साफ साफ कहा कि क्या तुमें तमीज नहीं है तुम जो है एलविश के नाम पर कुछ जादा ही नहीं उचल रहे और इस तरह की बात जो है जैसे ही रनवीर ने लव कटारिया को कही तो लव कटारिया को गुस्सा आ गया हम आपको बता दे कि लव ने स्टेज पर आते साथ जिस तरीके से एलविश आर्मी का जिक्र किया था एलविश का नाम लिया था तभी से अब लवकटारिया पर सवाल उठ रहे हैं कि क्या वो इस शो में अपने बलबूते पर आया है या फिर एलविश की फैन फॉलोईंग के सहारे और अब यही बात के ताने उसे घर में भी सुनने को मिल रहे हैं तो आप इस बारे में क्या कहेंगे कि आपको लगता है कि एलविश का स्टेज पर ही जिस तरीके से लवकटारिया ने नाम लिया कि आपको लगता है कि वही उसे भारी पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर पहले ही दिन से लव और एलविश के बीच में कमपारिजन शुरू हो गया आपकी क्या राए हैं कमेंट जरूर करें